हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Paytm एप्लीकेशन को लेकर के। तो गाइस पहले भीम एप्लीकेशन में, उसके बाद Phonepe एप्लीकेशन में, अब जो है Paytm एप्लीकेशन में भी आधार कार्ड से upi pin बनाने का जो फीचर है वो इनेबल कर दिया गया है। गाइस अभी तक जिन लोगों के पास atm card नहीं होता था वो यूपीआई का इस्तेमाल नहीं कर पाते थे। गाइस जाहिर सी बात है, सभी को पता है कि हमें कोई भी यूपीआई एप्लीकेशन का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले उसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड करना होता है, उसके बाद atm card की मदद से अपना upi pin सेट करना होता है, उसके बाद ही हम अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर पाते हैं और किसी को पेमेंट कर पाते हैं। लेकिन गाइस अभी तक सिर्फ यूपीआई का इस्तेमाल वही लोग कर पाते थे जिनके पास अपने बैंक अकाउंट होता था, उसी के साथ उनका atm card होता था। लेकिन गाइस एनपीसीआई ने एक नया फीचर लागू कर दिया है जिसके अंतर्गत आप अपने आधार कार्ड की मदद से अपना upi pin सेट कर सकते हैं बैंक अकाउंट ऐड करने के बाद। जैसे कि आपको पता है कि पहले भीम एप्लीकेशन में, उसके बाद Phonepe एप्लीकेशन में, अब जो है अगर आप Paytm एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं तो अब जो है आपको Paytm एप्लीकेशन में भी आधार कार्ड से upi pin सेट करने का जो ऑप्शन है वो दे दिया गया है। तो अगर आप भी Paytm एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं और अपने आधार कार्ड की मदद से upi pin सेट करना चाहते हैं, यानी कि आप अपने आधार कार्ड की मदद से ही Paytm एप्लीकेशन को चलाना चाहते हैं, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Paytm एप्लीकेशन में आधार कार्ड की मदद से अपना upi pin सेट कर सकते हैं। तो कैसे अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देख सकते हैं। तो चलिए गाइस फिर देर ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस प्रैक्टिकल के लिए चलना पड़ेगा हमें अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो चलिए गाइस फिर हम मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं। मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूं कि कैसे अगर आपके पास अपना atm card नहीं है, सिर्फ आधार कार्ड है, तो कैसे आप अपना upi pin सेट कर सकते हैं और Paytm एप्लीकेशन को चला सकते हैं। तो चलिए गाइस फिर हम मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं। तो गाइस अगर आप Paytm एप्लीकेशन में अपना बैंक अकाउंट ऐड करके अपने आधार कार्ड से upi pin सेट करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले Paytm एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना है। मैंने Paytm एप्लीकेशन का लिंक दे दिया है, आप वहां से उस लिंक पर क्लिक करके Paytm एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद अपने मोबाइल नंबर एंटर करके आप इसमें अपने मोबाइल नंबर से एक अकाउंट बना लेंगे। अकाउंट बनाने के बाद आपको Paytm एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले Paytm एप्लीकेशन के इस्तेमाल करने के लिए हमें सबसे पहले इसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड करना होता है। तो बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आपको सबसे ऊपर आप कॉर्नर पर लेफ्ट साइड में आपकी प्रोफाइल फोटो दिख रही होगी, आपको अपने प्रोफाइल फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जैसे कि आपको ऊपर दिखाई दे रहा है। चलिए इस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपने पहले ही Paytm एप्लीकेशन में कोई बैंक अकाउंट ऐड किया होगा तो यहाँ पे शो करेगा, अगर नहीं किया होगा तो ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। जैसे कि यहाँ पे ऐड अनदर बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे मैं दूसरा बैंक अकाउंट ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे ऐड अनदर बैंक अकाउंट पे, तो यहाँ पे आपसे बोलेगा कि आप अपना बैंक सेलेक्ट करें। तो जो भी आपका बैंक होगा आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप क्लिक करेंगे तो आपका बैंक जो है ऐड हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब बैंक अकाउंट ऐड हो गया है। अब आपको यूपीआई का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको अपना upi pin बनाना होगा। upi pin बनाने के लिए दो ऑप्शन दिए जाते हैं, एक डेबिट कार्ड का, एक आधार कार्ड का।
आधार कार्ड के लिए क्या करना होगा, जैसे कि यहाँ पर आपको चेंज पिन का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे कि अगर आप फर्स्ट टाइम अपना बैंक अकाउंट ऐड किए होंगे यूपीआई में तो आपको यहाँ पे सेट पिन का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको चेंज पिन हो या सेट पिन हो, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे। अगर आप आधार कार्ड से बनाना चाहते हैं तो आपको आधार कार्ड वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक बॉक्स दिख रहा होगा नीचे की साइड में, I consent to use my Aadhaar, इस पर आपको क्लिक करना है। बॉक्स पे बॉक्स पे जैसा आप क्लिक करेंगे तो नीचे की साइड में आपको प्रोसीड का ऑप्शन दिखेगा, आपको प्रोसीड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पे आपसे बोलेगा कि आप अपने आधार कार्ड का स्टार्टिंग के छह नंबर यहाँ पे एंटर करें। तो आपको क्या करना है, अपने आधार कार्ड का स्टार्टिंग का छह नंबर यहाँ पे एंटर करना है और एंटर करने के बाद नीचे के साइड में आपको प्रोसीड का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले अपने आधार कार्ड का स्टार्टिंग के छह नंबर डाल देते हैं और डालते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके आधार कार्ड की तरफ से एक ओटीपी आएगा जो कि ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। फिल होने के बाद यहाँ पे क्या होगा कि नीचे की साइड में राइट का ऑप्शन दिखेगा आपको। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा ओटीपी आ चुका है आधार कार्ड की तरफ से, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे नीचे की साइड में आपको यहाँ पे राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पे आपसे बोलेगा कि आप अपने बैंक का एक ओटीपी आया है जो उसको यहाँ पे मैनुअली एंटर करें। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अपने बैंक की तरफ से जो ओटीपी आया हुआ है, जो भी आपका बैंक है, आपको यहाँ पे ओटीपी मैनुअली फिल करना होगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे बैंक की तरफ से भी ओटीपी आ चुका है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे मैनुअली यहाँ पे फिल करेंगे। मैनुअली चलिए फिल कर देते हैं हमने ओटीपी। ओटीपी फिल करने के बाद आपको क्या करना है, अपना नीचे के साइड में जो राइट वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ओटीपी आ चुका है। ओटीपी हमने यहाँ फिल किया, नीचे की साइड में राइट का ऑप्शन दिखेगा, हम राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ ऊपर करते हैं हम सबसे पहले नीचे राइट का ऑप्शन है। जैसा मैंने उस पर क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपसे बोलेगा कि आप यहाँ पे set four digit UPI pin, किसी किसी बैंक का छह डिजिट का होता है, किसी किसी का चार का होता है। मेरा चार का है, अगर आपका छह होगा तो छह डाल देना। उसके बाद यहाँ पे आपको अब new UPI pin set कर लेना है। जैसे आप न्यू upi pin set करेंगे तो वैसे ही आप जैसे यहाँ राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो एक बार और बोलेगा वही upi pin डालने के लिए, आपको सेम upi pin एंटर करके राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड से आपका upi pin जो है सेट हो जाएगा। उसके बाद आप अपने आधार कार्ड की मदद से upi pin सेट करके किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं और किसी भी अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं upi pin सेट करके। तो गाइस बहुत आसानी से आपको अपने आधार कार्ड से upi pin सेट करने का ऑप्शन जो है यहाँ पे Paytm एप्लीकेशन में दे दिया गया है, अब आप कर सकते हैं। तो गाइस उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।